नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 11 चैप्टर चल रहा है ज्योग्राफी किताब का। यहाँ पे Evaporation और Condensation से हम लोग शुरुआत करेंगे। एक एक करके सारी चीजें पढ़ रहे हैं, थोड़ा ट्रिकी कंसेप्ट है, water in the atmosphere chapter चल रहा है। तो देखिए क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, The amount of water vapor in the atmosphere is added or withdrawn due to evaporation and condensation respectively. ये सिंपल सी बात है भाई, पानी गर्म हुआ, गर्म होने के बाद धीरे धीरे पानी की जो ड्रॉपलेट्स हैं वो मॉइस्चर में कन्वर्ट होती गई, वाटर वेपर में कन्वर्ट होती गई। तो वाटर जो कि एक लिक्विड था वो एक गैशियस स्टेट में कन्वर्ट हो रहा है। तो इस प्रोसेस को आपने क्या बोला, इसको आपने बोला Evaporation. इस Evaporation का मेन कॉज क्या है, तो हीट इसका मेन कॉज है। और यहाँ पे एक टेक्निकल डेफिनेशन याद रखिएगा Latent heat of vaporization की। The temperature at which the water starts evaporating is referred to as the latent heat of evaporation. मतलब जिस टेम्परेचर पे पानी इवेपोरेट होना शुरू हो जाता है उस पर्टिकुलर आप कह सकते हो टेम्परेचर को Latent heat of vaporization बोला जाता है। ठीक है भाई। अब देखिए जैसे जैसे पानी का टेम्परेचर बढ़ेगा, ओके, वैसे वैसे, अ, देखिए increase in temperature increases water absorption retention capacity of the given parcel of air. ये तो वही पॉइंट है जो मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है वैसे वैसे एयर के अंदर पानी को रिटेन करने की जो कैपेसिटी है वो बढ़ रही है। क्योंकि जब एयर का टेम्परेचर बढ़ रहा है तो उसकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी बढ़ रही है, मतलब उस पर्टिकुलर एयर पार्सल की पानी को पकड़ने की जो कैपेसिटी है वो बढ़ रही है। फिर आगे देखिए क्या जा रहा है, similarly if the moisture content is low the air has a potentiality of observing and retaining moisture. मतलब क्या है कि भाई अगर मान लीजिए एयर के अंदर मॉइस्चर कंटेंट कम है, मतलब कि एयर की ह्यूमिडिटी कम है, एयर की एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी यहाँ पे कम है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी भी कम है, तो जितना कम एक पर्टिकुलर पार्सल ऑफ एयर में मॉइस्चर होगा उतना ही ज्यादा वो मॉइस्चर को खींचेगी, उतना ही ज्यादा वो मॉइस्चर के लिए हंग्री रहेगी। तो इसीलिए आप देखोगे कि कॉन्टिनेंटल इलाकों में जो हवा होती है उस हवा में ज्यादा नमी नहीं होती, क्योंकि आसपास वाटर सोर्सेज ज्यादा नहीं होते हैं। अगर आप राजस्थान साइड चले जाओ वहां पे जो हवा होगी वो गर्म बहुत होगी बट उसमें नमी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि उसके अंदर मॉइस्चर है ही नहीं। तो अगर ऐसी हवा किसी भी वाटर रिसोर्स के टच में आएगी, किसी भी वाटर सोर्स के टच में आएगी, चाहे वो प्लांट का वाटर हो, चाहे वो किसी वाटर बॉडी का वाटर हो, चाहे वो आपके बॉडी से निकलने वाला पसीना हो, इन सबको ये मॉइस्चर लेस हवा बहुत तेजी से खींचेगी। फिर देखिए अगले पॉइंट क्या बोला जा रहा है, movement of air replaces the saturated layer with the unsaturated layer. अब ये बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है भाई। देखिए अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग प्रकार की हवा होती है। किसी एक पर्टिकुलर जगह की हवा में नमी थोड़ी कम हो सकती है, किसी एक पर्टिकुलर की जगह की हवा में नमी थोड़ी ज्यादा हो सकती है। तो मान लीजिए कोई एक ऐसा इलाका है जहां बहुत सारे तालाब हैं, जहां बहुत सारे पेड़ पौधे हैं, तो नॉर्मल अगर उसके पास जो हवा होगी उसमें नमी अच्छी खासी होगी, क्योंकि ये पेड़ पौधे और ये जो पानी है ये रेगुलरली वहाँ की हवा को मॉइस्चर और वाटर वेपर प्रोवाइड करते रहेंगे। लेकिन आपको पता है जब ये हवा चलेगी तो ये हवा चल के किसी और जगह चली जाएगी और इस पर्टिकुलर हवा की जगह दूसरी जगह ले लेगी। तो यही चीज है यहाँ पे, movement of air replaces the saturated layer with the unsaturated layer. तो किसी एक पर्टिकुलर जगह पे कुछ ऐसी कंडीशंस बन रही हैं जिन कंडीशंस के हिसाब से उस पर्टिकुलर जगह पे जो मॉइस्चर कंटेंट हवा के अंदर वो अच्छा खासा है, सैचुरेटेड है, मतलब अच्छा खासा मॉइस्चर कंटेंट है। फिर हवा चलेगी, ये सैचुरेटेड कंटेंट वाली हवा कहीं और बह के चली जाएगी, इसकी जगह कोई दूसरी ड्राई हवा आ जाएगी जिसके अंदर मॉइस्चर कम होगा, तो वो जो ड्राई हवा आएगी अब वो अनसैचुरेटेड है, अब उसकी भी मॉइस्चर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी मतलब ज्यादा होगी, तो ऑब्वियसली बात है इस इलाके में उसको अच्छा खासा मॉइस्चर मिलेगा, तो फिर वो भी सैचुरेटेड होगी। मतलब कुल मिला के एटमॉस्फेयर में एक जगह से दूसरी जगह हवा का मूवमेंट होता रहता है। तो भाई अनसैचुरेटेड जगह किसी हवा, सॉरी सैचुरेटेड हवा कहीं से हटती है तो उसकी बजाय अनसैचुरेटेड हवा आती है, फिर उसके अंदर मॉइस्चर कंटेंट आता है, फिर वो कहीं और बहती है और ये प्रोसेस चलता रहता है। अब ये प्रोसेस कहाँ किस हिसाब से चलेगा तो इस बात को समझना सिंपल है। जिस भी इलाकों में पानी का सोर्स है वहां पे हवा की नमी होगी अच्छी खासी, और उस, उस इलाके में जो जो हवा बह के आती रहेगी उस हवा के अंदर नमी का सोर्स आता रहेगा, पानी आता रहेगा, और जितना ज्यादा मूवमेंट होगा एयर का उतना ही ज्यादा Evaporation होगा। देखिए मान लीजिए समुंदर का पानी है या नदी का पानी है या आप कह लीजिए पॉन्ड का पानी है, इसके ऊपर जब हवा मूव कर रही होती है ना, इसके ऊपर जब हवा का मूवमेंट हो रहा होता है, तो उस मूवमेंट के साथ साथ एक प्रोसेस आपका पैरेलली चल रहा होता है जिसको आप बोलते हो Evaporation. तो जैसे जैसे हवा का मूवमेंट हो रहा होता है वैसे वैसे साथ साथ Evaporation भी हो रहा होता है, बशर्ते उस हवा के अंदर मॉइस्चर एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी होनी चाहिए। अगर वो हवा सैचुरेटेड है तो वो ज्यादा मॉइस्चर एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगी, बट अगर वो सैचुरेटेड नहीं है, उसके अंदर और मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने की काबिलियत है, तो वो जैसे वाटर सरफेस के ऊपर बहेगी वैसे वैसे वो मॉइस्चर खींचती जाएगी। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है, इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है, डेफिनेटली कर दीजिए। इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप अपने डाउट्स भेज सकते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, उसके थ्रू आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूंगा। Telegram group ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको मेरे लेक्चर्स की पीडीएफ मिल जाया करेगी रेगुलरली, और Harshit Dwivedi dot com website पे जाके आप डेली के बेसिस पे करंट अफेयर्स भी पढ़ सकते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, the transformation of water vapour into water is called condensation. पूरा पढ़ देता हूं मैं आपके सामने थ्योरी, फिर समझाता हूं। Condensation is caused by the loss of heat. When moist air is cooled it may reach a level when its capacity to hold water vapour ceases, then the excess water vapour condenses into the liquid form. If it directly condenses into the solid form it is known as sublimation. ये बिल्कुल सिंपल कॉन्सेप्ट, ये वही कॉन्सेप्ट है कि एक पहाड़ कि विंडवर्ड साइड पे आके हवा लगी, रेन बियरिंग विंड्स यहाँ पे आके लगी, ये विंड्स आपकी जैसे जैसे ऊपर उठी वैसे वैसे वो ठंडी हुई, और ठंडी होने की वजह से इस पर्टिकुलर हवा के अंदर जो मॉइस्चर था ना, वो अब वेपर फॉर्म में नहीं रह पाएगा, वो अब गैशियस फॉर्म में नहीं रहेगा, वो अब लिक्विड में बदल जाएगा। क्यों लिक्विड में बदल जाएगा, यही तो आपको समझाने वाली बात है। मैंने आपको क्या बताया, एक पर्टिकुलर हवा का ड्यू पॉइंट क्या है। ड्यू पॉइंट तब है कि भाई उसका आपने हवा को इतना ठंडा कर दिया आपने कि अब वो हवा मॉइस्चर को पकड़ ही नहीं पा रही है, वो अपना मॉइस्चर छोड़ रही है। ठीक है, वैसे देखिए जब हवा का टेम्परेचर ज्यादा होता है तो वो ज्यादा मॉइस्चर पकड़ के रख पाती है, लेकिन जब एक पहाड़ के एक साइड पे रेन बियरिंग विंड्स यानी विंडवर्ड साइड पे जब रेन बियरिंग विंड्स लड़ती हैं आके, तो जब तक वो नीचे होती हैं तब तक तो वो ठीक ठाक गर्म होती हैं, जैसे जैसे वो ऊपर उठना शुरू होती हैं वैसे वैसे वो ठंडी होना शुरू होती हैं। और क्लाउड्स के बनने की वजह यही है, वो धीरे धीरे ऊपर उठेंगी, धीरे धीरे ठंडी होंगी। अब ठंडी होने के साथ क्या होगा कि ये जो पार्सल ऑफ एयर है ना, इसका ड्यू पॉइंट जल्दी आ जाएगा, और जब इसका ड्यू पॉइंट आ जाएगा तब क्या होगा, ड्यू पॉइंट क्या होता है, ड्यू पॉइंट ये हुआ कि भाई टेम्परेचर हवा का कम हो गया। अब हवा का टेम्परेचर कम होने की वजह से हवा की सैचुरेशन लिमिट जल्दी आ गई, मतलब हवा की जो मैक्सिमम वाटर वेपर को पकड़ने की कैपेबिलिटी थी वो जल्दी आ गई, और उस कैपेबिलिटी को ही जैसे आप पार करेगी हवा और ठंडी होगी, वैसे वो अपना जो वेपर है वो छोड़ने लगेगी, और वो वेपर यहाँ पे पानी के ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में छोड़ने लगेगी, और ये पानी के ड्रॉपलेट्स गुच्छे बना के क्या बना देंगे, ऊपर क्लाउड्स बना देंगे। जब ग्राउंड लेवल पे फिनोमिना होगा तो ड्यू के फॉर्म में होगा, फॉग के फॉर्म में होगा। तो ये समझे, मतलब हवा गर्म है, हवा ने मॉइस्चर पकड़ रखा है, हवा जैसे जैसे ठंडी हुई तो ठंडी होने की वजह क्या होती है, जब हवा ऊपर जाती है एटमॉस्फेयर में तो ठंडी होती है, आपको पता है कि आप सरफेस के पास हो तो चीजें गर्म है, जैसे जैसे सरफेस ऊपर आते जाओगे ठंडी होती जाएँगी चीजें। तो शिमला, मनाली, आप अगर कार से गए हो तो जैसे जैसे आप हाइट पे जाते जाते हो वैसे वैसे ठंडी बढ़ती जाती है। तो हवा ऊपर जा रही है, गर्म हवा ठंडी में कन्वर्ट हो रही है। अब जब ये गर्म हवा ठंडी में कन्वर्ट हो रही है, इससे होगा क्या, इसका ड्यू पॉइंट जल्दी आ जाएगा, उसका सैचुरेशन लेवल जल्दी आ जाएगा, क्योंकि अब वो गर्म नहीं रही है, वो ठंडी हो गई है, और ठंडी हवा कम मॉइस्चर पकड़ सकती है, ये मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया है। तो इसीलिए जैसे ही उस ड्यू पॉइंट आ जाता है, सैचुरेशन लिमिट आ जाता है उस एयर पार्सल का, वो अपना मॉइस्चर छोड़ने लगती है, और वो मॉइस्चर रेन ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में वहाँ पे टंगने लगता है, जिसको आप क्लाउड्स बोलते हो। और ग्राउंड लेवल पे जब क्रिकेट स्टेडियम में शाम को ये चीज होती है तो इसको ड्यू बोला जाता है। तो जो क्रिकेट स्टेडियम पे घास होती है, उस घास के ऊपर पानी आ जाता है, वो पानी क्या है, वो ड्यू होता है। ड्यू कैसे? क्योंकि हवा वहाँ पे ठंडी हो गई है, और ठंडी हवा होने के चलते हो क्या रहा है कि अब हवा का ड्यू पॉइंट आ गया है, अब हवा सैचुरेट हो गई है, अब इससे ज्यादा ठंडा करोगे तो वो पानी छोड़ने लगेगी, और वो पानी छोड़ने लगती है, वही होता है आपका ड्यू। समझ गया?
तो यही बोला जा रहा है कि भाई जैसे जैसे हवा ठंडी हुई वैसे वैसे उसके अंदर जो वाटर वेपर है वो लिक्विड फॉर्म में बदलने लगा, क्योंकि ड्यू पॉइंट पहुँच गया, सैचुरेशन लिमिट पहुँच गई है। ये वाटर वेपर से लिक्विड फॉर्म के बदलने का जो प्रोसेस है इसको आप Condensation बोलते हैं। गॉट इट? ये वाटर वेपर से लिक्विड फॉर्म में बदलने का जो प्रोसेस है इसको आप Condensation बोलते हैं, और इसी Condensation के प्रोसेस से थ्रू बादल बनते हैं। तभी तो आपसे बोला जाता है कि हवा ऊपर उठी, ऊपर उठी, ऊपर उठी, Condensation हो गया, बादल बन गए। तो Condensation क्या है? हवा के अंदर जो मॉइस्चर है वो गैसियस फॉर्म में, इस गैसियस फॉर्म के मॉइस्चर का पानी में बदल जाना, वाटर ड्रॉपलेट्स में बदल जाना, और वो वाटर ड्रॉपलेट्स जब साथ मिलकर टंगी रहती हैं क्लाउड्स की तरह, तो ये क्लाउड किस फॉर्मेशन, किस प्रोसेस के थ्रू बने? Condensation के प्रोसेस के थ्रू बने। अब यही वाटर वेपर अगर सीधे सीधे सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, यही वाटर वेपर सीधे सीधे आइस या स्नो में कन्वर्ट हो जाए, तो आप फिर इस प्रोसेस को Sublimation बोलते हो। जब ये वाटर वेपर लिक्विड में बदल रहा है तब Condensation, और यही वाटर वेपर जब सॉलिड में बदल गया तब Sublimation। ठीक है, फिर नेक्स्ट बात करते हैं। In free air condensation results from cooling around very small particles termed as hygroscopic condensation nuclei. Particles of dust, smoke and salt from the ocean absorb water. अभी हाइग्रोस्कोपिक क्या होता है? हाइग्रोस्कोपिक कोई भी ऐसा सब्सटेंस होता है जो कि पानी को अपनी तरफ खींचता है या फिर वो पानी से जाके चिपक जाता है, तो इसको आप कह सकते हो हाइग्रोस्कोपिक। हाइग्रोस्कोपिक Condensation न्यूक्लियाई का मतलब क्या हो गया कि कोई एक ऐसा मटेरियल जिसके चारों तरफ आके वाटर के मॉलिक्यूल्स चिपक गए, एक ऐसा मटेरियल, एक ऐसा मॉलिक्यूल जिसके चारों तरफ आके वाटर के मॉलिक्यूल्स चिपक गए। अब वो मटेरियल डस्ट का भी हो सकता है, वो स्मोक का भी हो सकता है, वो ओशन में होने वाला सॉल्ट भी हो सकता है, वो कोई भी हो सकता है। समझ गए बात को? तो फ्री एयर में क्या होता है कि इस प्रकार के dust particles, smoke particles, ocean के ऊपर सॉल्ट पार्टिकल्स इस तरीके के हवा में टंगे रहते हैं, और इन पार्टिकल्स के चारों तरफ पानी का जमावड़ा लगना आसान होता है। वो जमावड़ा कैसे लगता है? तो भाई जो मॉइस्चर है आपका एटमॉस्फेयर में, वो मॉइस्चर जब अपने ड्यू पॉइंट में या फिर जब वह हवा अपने ड्यू पॉइंट पे पहुँच जाएगी, या फिर जब वो वाटर पार्टिकल्स किसी भी और वजह से उस पर्टिकुलर पार्टिकल के चारों तरफ चिपक गए, चाहे वो डस्ट हो, चाहे वो स्मोक हो, चाहे वो सॉल्ट हो, तो आप कह सकते हो कि वो हवा में टंगने लगेंगे। तो यही चीज यहाँ पे लिखी हुई है, in free air condensation results from cooling around very small particles termed as hygroscopic condensation nuclei. Particles of dust, smoke and salt from the ocean are particularly good nuclei because they absorb water. तो फ्री एयर में इन्हीं पार्टिकल्स के आसपास आप देखोगे कि हवा में टंग के जो पानी आपका वाटर ड्रॉप, देखिए सीधी बात है, गैशियस फॉर्म में जो आपका वाटर वेपर है वो हवा में तैर सकता है, लेकिन अगर उसको हवा में तैरना है लिक्विड फॉर्म में, तो लिक्विड फॉर्म में या तो वो नीचे गिर जाएगा रेन की तरह, और अगर लिक्विड फॉर्म में उसको हवा में टंगना है तो वो किसी ना किसी पार्टिकल के चारों तरफ टंगेगा, डस्ट के चारों तरफ, स्मोक के चारों तरफ, सॉल्ट के चारों तरफ, किसी की चारों तरफ भी वो टंग सकता है। अब आप थोड़ा थोड़ा समझ रहे होगे कि क्लाउड्स कैसे बनते हैं। मतलब कि कोई ना कोई एक हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई चाहिए, ठीक है, वाटर के पार्टिकल्स को उसके साथ चिपका के हवा में टांगने के लिए। क्योंकि लिक्विड बिना किसी मदद से हवा में टंगा रहे ये पॉसिबल नहीं है। देखिए हवा के अंदर मॉइस्चर हो सकता है, वाटर वेपर हो सकता है गैसियस फॉर्म में, बट ये वाटर वेपर हवा से अलग होके वाटर ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में हवा में टंगा रहे, एटमॉस्फेयर में टंगा रहे, उसके लिए उसको एक हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई चाहिए, सब्सटेंस चाहिए, जो कि स्मोक, डस्ट या सॉल्ट कोई भी हो सकता है। नेक्स्ट देखिए क्या लिखा हुआ है, condensation also takes place when the moist air comes in contact with some colder object and it may also take place when the temperature is close to the dew point. ये तो भाई बहुत सिंपल फिनोमिना है। कभी आपके घर में गेस्ट आए होंगे या फिर गेस्ट छोड़ो, गर्मियों के समय पे अगर आप बिहार बिहार साइड में रहते हो, लखनऊ साइड में रहते हो, राजस्थान में रहते हो, आपका एमपी में रहते हो, तो सबके घरों में फ्रिज होते हैं। अब फ्रिज में क्या होता है कि भाई आपने फ्रिज खोला, फ्रिज से पानी की बोतल निकाली। अब जब फ्रिज से पानी की बोतल निकाली तो वो नॉर्मल लग रही है, लेकिन वो पानी की बोतल जब आपने फ्रिज से निकाल के कभी-कभी बाहर रख दी या एक गिलास के अंदर ठंडा पानी रख के आपने बाहर रख दिया, तो उस बॉटल के बाहर और उस गिलास के बाहर आपको वाटर ड्रॉपलेट्स दिखने लगती हैं। वो वाटर ड्रॉपलेट्स क्या हैं? वो वाटर ड्रॉपलेट्स वो नमी है जो कि हवा में, हमारी हवा में एग्जिस्ट करती है। आपको पता है कि हमारी हवा का टेम्परेचर जो है उस पर उसकी कुछ मॉइस्चर रिटेनिंग कैपेसिटी है। अब जब ये हवा किसी ठंडी चीज के टच में आती है, मान लीजिए एक गिलास है या फिर मान लीजिए एक बॉटल है। अब ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट एग्जाम्पल है बॉटल का आपके सामने। बॉटल के अंदर लिक्विड है, बॉटल ठंडी है। जैसे इस ठंडी बॉटल को आपने बाहर नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे निकाला, इस बॉटल के बाहर आपको छोटे-छोटे ऐसे वाटर ड्रॉपलेट्स दिखने लगे। तो हम लोग छोटे से सोचते थे कि क्या ये पानी गिलास या बॉटल क्रॉस करके बाहर आ गया? नहीं, ये पानी हमारे एटमॉस्फेयर में, ये पानी जो हमारे चारों तरफ हवा है उसमें। अब ये हवा जब इस बॉटल से टच में आती है तो ठंडी हो जाती है। अब जब वो ठंडी हो जाती है तो उसका ड्यू पॉइंट आ जाता है, उसका सैचुरेशन लिमिट आ जाती है। ठंडी होने की वजह से, चूंकि आपको पता है लोकलाइज्ड हवा जो कि इस बॉटल के टच में आ रही है उसका टेम्परेचर गिर गया। टेम्परेचर गिरने के चलते तो चूंकि ये हवा अपने ड्यू पॉइंट पे जल्दी पहुंच गई लोकलाइज्ड लेवल पे, तो इसने मॉइस्चर छोड़ दिया। जो भी इसने मॉइस्चर पकड़ रखा था, अब चूंकि ये हवा ठंडी हो गई जो बॉटल से टच में आ रही, तो ठंडी होने की वजह से उस पर्टिकुलर हवा पार्सल का पानी पकड़ने की काबिलियत चली गई, तो उसने अपने पानी को इस बॉटल की आउटर सरफेस पे छोड़ दिया और इसीलिए हमको इस प्रकार के ड्रॉपलेट्स दिखने लगते हैं। यही प्रोसेस होता है आपका Condensation का, और सेम इसी प्रोसेस के बेसिस पे आपके बादल बनते हैं। बस यहां पे जो बेस मिल गया वो क्या था, वो बॉटल की सरफेस थी। समझ गए?
तो दिस इज बेसिकली Condensation. तो हमारे एटमॉस्फेयर में Condensation कब होता है? जब किसी पर्टिकुलर ऐसी चीज के टच में आ जाए वाटर, अ, मतलब ये एयर जो कि बहुत ठंडी हो, या फिर एयर खुद ही बहुत ठंडी हो जाए, उसका टेम्परेचर ड्यू पॉइंट पे पहुँच जाए। अब समझिए यहाँ पे Condensation क्या है। Condensation depends upon the amount of cooling and relative humidity of the air. Condensation किस बात पे डिपेंड कर रहा है? या तो अमाउंट ऑफ कूलिंग पे डिपेंड कर रहा है या relative humidity of the air पे डिपेंड कर रहा है। मैं पूरा पढ़ देता हूं फिर आपको समझाता हूं। ज्यादा ट्रिकी कॉन्सेप्ट सब है नहीं, जो चीजें मैंने अभी तक बताई अगर वो समझ में आ गई तो सब कुछ रिलेटेड है। Condensation is influenced by the volume of air, temperature, pressure and humidity. Condensation takes place first when the temperature of the air is reduced to dew point with its volume remaining constant, वही जो मैंने बताया। Second, when both the volume and the temperature are reduced. Third, third तो दिया ही नहीं, सीधे फोर्थ आ गया इसमें। When moisture is added to the air through evaporation. However, the most favorable conditions for condensation is the decrease in air temperature. क्या बवाल बता रहा है मैं आपको बताता हूं, सीधे सीधे पहले लाइन से पढ़ के। Condensation therefore depends upon the cooling and relative humidity of the air. Simple बात है भाई, कितना ठंडा कर रहे हो आप चीजों को और कितनी एक पर्टिकुलर हवा की रिलेटिव ह्यूमिडिटी है। सीधी बात है भाई, अभी रिलेटिव ह्यूमिडिटी उस हवा की ये बताएगी कि भाई एक्चुअली में उसने कितना, आप कह सकते हो, पकड़ रखा है मॉइस्चर। क्योंकि रिलेटिव ह्यूमिडिटी में डिनोमिनेटर में मैक्सिमम मॉइस्चर जो पकड़ सकती है और, और न्यूमरेटर में एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी लिखी हुई है। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी से आपको एक आइडिया लगेगा कि ये पर्टिकुलर एयर पार्सल कब पानी छोड़ देगा। और दूसरा फैक्टर यहां पे क्या है कि कितना ठंडा करो। अब एक लिमिट से ज्यादा अगर किसी हवा को ठंडा कर दोगे तो पानी छोड़ ही देगा, क्योंकि ड्यू पॉइंट है ना। ड्यू पॉइंट सिंपली क्या बोलता है कि टेम्परेचर कम करते जाओ, कभी ना कभी तो ड्यू पॉइंट पे पहुंच ही जाओगे, कभी ना कभी तो वो हवा का पार्सल पानी छोड़ ही देगा। बहुत सिंपल बात है। अभी उस हवा को ठंडा करते चले जाओगे, कभी ना कभी तो वो पानी छोड़ ही देगा। ये जो पानी छोड़ने वाला प्रोसेस है इसको आप क्या बोलते हो? इसको आप बोलते हो Condensation. Got it? तो Condensation यहां पे ठंडा होने पे डिपेंड कर रहा है और रिलेटिव ह्यूमिडिटी पे डिपेंड कर रहा है। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी कितनी भी ज्यादा हो, अगर एक लिमिट से ज्यादा आप उसको ठंडा कर दोगे तो वो पानी छोड़ देगा। फिर क्या बताया जा रहा है आप देखिए, वही सब बातें रिपीट की जा रही हैं। Condensation किस पे डिपेंड कर रहा है? वॉल्यूम ऑफ एयर पे, टेम्परेचर पे, प्रेशर पे, ह्यूमिडिटी पे। ह्यूमिडिटी तो वही बात हो गई भाई, रिलेटिव ह्यूमिडिटी कह लो, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी कह लो, कि भाई कितनी उसकी हवा की नमी है, ठीक है। तो अब सीधी बात है भाई, अभी मान लो हवा में पानी है ही नहीं, मॉइस्चर है ही नहीं, तो फिर कितना भी उसको ठंडा कर दो वो पानी नहीं छोड़ेगा। सिंपल, समझ गए ना पॉइंट को। कहीं ना कहीं हवा में थोड़ी नमी तो होनी चाहिए ना, जब थोड़ी नमी होगी तभी वो पानी छोड़ेगा। जब नमी है ही नहीं, वाटर है ही नहीं, तो पानी छोड़ेगा ही नहीं। तो कितनी उसके अंदर ह्यूमिडिटी है इस बात पे डिपेंड करेगा कि वो कितनी जल्दी हवा आपका कह सकते हो कि पानी छोड़ेगा। दूसरी बात टेम्परेचर प्रेशर। देखिए प्रेशर और टेम्परेचर एक दूसरे पे काफी हद तक डिपेंडेंट होते हैं। Okay, atmospheric pressure, temperature, volume of air. अभी प्रेशर आपका वॉल्यूम ऑफ एयर के साथ जुड़ा हुआ है, ये आपको पता है। तो किसी एक पर्टिकुलर पार्सल में एक एयर का जो पैकेट है वो कितना नीचे प्रेशर डाल रहा है, वही आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो जाता है। तो प्रेशर, वॉल्यूम, ये सब एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। टेम्परेचर तो देखिए सीधे सीधे जुड़ा हुआ है, मैंने आपको पहले ही बताया था, जितना ज्यादा टेम्परेचर होगा उतना ही ज्यादा पानी को पकड़ने की काबिलियत है। अब जितना कम टेम्परेचर होता चला जाएगा उसका क्या मतलब, उतना ही ठंडा हो रहा है। तो चाहे ठंडा होना बोल दो, चाहे टेम्परेचर कम होना बोल दो, बात तो वही है। तो टेम्परेचर इन्फ्लुएंस करता है Condensation, कितनी वॉल्यूम ऑफ एयर है, कितना प्रेशर है, कितनी ह्यूमिडिटी है, ये सब Condensation पे इफेक्ट डाल रहे हैं। तो Condensation एक्चुअली हुआ क्या? पहला point, when the temperature of the air is reduced to dew point. ये तो मैं तब से आपको बताया जा रहा हूं कि जब एयर ड्यू पॉइंट पे आ गई तब Condensation हो गया, with its volume remaining constant. देखिए वॉल्यूम को आपको यहां पे कांस्टेंट रखना पड़ेगा, क्योंकि आप किसी एक पर्टिकुलर एयर पार्सल की बात कर रहे हो। तो अभी पहले आप एयर पार्सल की बात कर रहे हो कि मान लो भाई 1000 क्यूबिक मीटर की, और एकदम से आप बोल दो नहीं भाई 10000 क्यूबिक मीटर। तो किसी एक पर्टिकुलर इलाके की हवा की बात कर रहे हो तो सिर्फ उस पर्टिकुलर इलाके की हवा की बात करोगे, तो केवल वहां का वॉल्यूम आप कंसीडर करोगे। तो किसी एक पर्टिकुलर इलाके में हवा के ड्यू पॉइंट को कैलकुलेट करने के लिए कितना उसका टेम्परेचर गिरा, ये सब कैलकुलेट करने के लिए आपको वॉल्यूम कांस्टेंट रखना पड़ेगा। क्योंकि अगर हवा का वॉल्यूम कम ज्यादा होगा तो ड्यू पॉइंट, टेम्परेचर, इन सब की कैलकुलेशंस बदल जाएंगी। इसलिए वॉल्यूम को कांस्टेंट रखना यहां पे जरूरी है। ओके, अभी दूसरा क्या बोल रहा है, when both the volume and temperature are reduced. देखिए जब हवा का वॉल्यूम कम है, भैया हवा का वॉल्यूम कम है तो उसका पानी छोड़ना बहुत, जबकि हवा अगर बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा, बहुत बड़ी हवा है, तो उस बहुत बड़े पार्सल हवा को ठंडा करने के लिए बहुत ज्यादा ठंडी कंडीशंस भी चाहिए। पॉइंट समझ रहे हैं आप, समझ गए ना? अब ओवरऑल पूरे एक लोकेलिटी में अगर आपको ड्यू पॉइंट लेके आना है हवा का, तो उस पूरी लोकेलिटी में हवा का पार्सल भी बड़ा होगा, तो उस पूरी लोकेलिटी में ठंडी आनी चाहिए, तब आप कह सकते हो कि हवा, आ, ड्यू पॉइंट पे पहुंचेगी। तो हवा का वॉल्यूम जितना ज्यादा बड़ा होगा, हवा जितने बड़े इलाके में फैली होगी, वहां पे ड्यू पॉइंट पे उसको ले जाना उतना ही मुश्किल होगा। जितनी कम पार्सल की हवा होगी उसको उतना ही आप आसानी से ड्यू पॉइंट पे लेके जा सकते हो, क्योंकि उस पर्टिकुलर हवा का टेम्परेचर आपको कम करना है। अब एक बहुत बड़ा पार्सल है हवा का, तो उसका टेम्परेचर कम करने में तो मेहनत लगेगी ना भाई, और अगर छोटा पार्सल हवा का उसका टेम्परेचर आप आराम से कम कर सकते हो। ठीक है, फिर भाई when moisture is added to the air through evaporation. अब भाई सीधी बात है, सैचुरेटेड एयर का कंसेप्ट मैंने आपको बता दिया, किसी पर्टिकुलर हवा में मॉइस्चर है, लेकिन अब उसमें मॉइस्चर आया ही जा रहा है, आया ही जा रहा है। अब समुंदर के ऊपर जो हवा होती है वहां पे मॉइस्चर की कोई कमी नहीं है, तो वहां खूब गर्मी पड़ रही है, खूब Evaporation हो रहा है, तो जो वहां पे हवा है उसके अंदर नेचुरली भाई आपका मॉइस्चर ज्यादा हो जाएगा। अभी एक लिमिट से ज्यादा मॉइस्चर करोगे तो कभी ना कभी वो सैचुरेटेड हो जाएगी। अभी गर्मी कितनी होगी, 40 डिग्री, 45 डिग्री, 50 डिग्री से ज्यादा थोड़ी ना होगी। तो 50 डिग्री पे भी एक लिमिट होगी मॉइस्चर पकड़ने की, अगर वो मीट हो जाती है, हवा सैचुरेटेड हो जाती है, तो भाई उसके बाद तो Condensation होना तय है ना, समझ गए।
लेकिन सबसे ज्यादा एप्ट कंडीशन Condensation की क्या होती है, जब एयर टेम्परेचर गिरता है। क्लाउड फॉर्मेशन भी इसीलिए होता है, ड्यू फॉर्मेशन भी इसीलिए होता है, फॉग, फ्रॉस्ट, ये सब इसीलिए ही होता है। समझ गए आप बात को? तो सबसे कॉमन वजह Condensation की नेचर में होती है टेम्परेचर का गिरना। Got it? फिर देखिए क्या बोला जा रहा है, जब कंडेशन, Condensation हो जाता है वाटर वेपर का, तो जो मॉइस्चर है ना एटमॉस्फेयर में, वो किसमें बदल जाएगा? या तो ड्यू में बदल जाएगा, या फ्रॉस्ट में बदल जाएगा, या फॉग में बदल जाएगा, या क्लाउड से बदल जाएगा। अब ये ड्यू, फ्रॉस्ट, फॉग, क्लाउड, ये किस चिड़ियाओं के नाम है, ये सब नीचे हम लोग बात करने वाले हैं। फॉग, मिस्ट, आपका क्लाउड, फ्रॉस्ट, ड्यू, ये सब क्या है, ये सब नीचे बात होगी, तो इसके लिए आप टेंशन मत लीजिए। ओके, किस जगह पे कौन से फॉर्म का Condensation हो रहा है ये डिपेंड करेगा उस जगह की लोकेशन पे और उस जगह के टेम्परेचर पे। ओके, फिर क्या बोला जा रहा है, Condensation takes place when the dew point is lower than the freezing point as well as higher than the freezing point. अब ये थोड़ा सा ट्रिकी स्टेटमेंट है, लेकिन उतना है नहीं। देखिए, when the dew point is lower than the freezing point as well as higher than the freezing point. अभी ड्यू पॉइंट क्या है? Lower than the freezing point का मतलब क्या हो गया भाई? फ्रीजिंग पॉइंट क्या है? पानी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे चला गया तो बर्फ बन जाता है, ठीक है ना। तो क्या बोला जा रहा है कि किसी भी पर्टिकुलर हवा का Condensation तब हो सकता है when dew point is lower than the freezing point. मतलब कि मान लो फ्रीजिंग पॉइंट जीरो डिग्री सेंटीग्रेड हो रहा है किसी पर्टिकुलर जगह पे, सब कुछ वहां पे बर्फ बना हुआ है, तो वहां पे भी जो हवा है, अगर उस हवा का ड्यू पॉइंट जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से भी नीचे है, मान लो माइनस चार डिग्री सेंटीग्रेड है, साइबेरिया आइबेरिया की बात अगर हम कर लें तो माइनस चार डिग्री सेंटीग्रेड पे भी आपका Condensation होगा। मतलब कि उस हवा का जो मॉइस्चर है वो माइनस चार डिग्री सेंटीग्रेड पे वहां की स्नो के साथ टच में आके अपना मॉइस्चर छोड़ देगा। मतलब कि Condensation का प्रोसेस सब जीरो टेम्परेचर्स में भी होता है। जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे की जो हवा है या नीचे का जो टेम्परेचर है माइनस एक, माइनस दो, रशिया आपका यूएस वगैरह में चले जाइए सर्दियों में तो माइनस एक, माइनस दो, माइनस चार, माइनस दस डिग्री सेंटीग्रेड तक भी टेम्परेचर आपको मिल जाता है। तो इतने माइनस टेम्परेचर्स में हो सकता है कि आपका माइनस पांच डिग्री पे या माइनस छह डिग्री पे ड्यू पॉइंट आए हवा का, तो भले वो माइनस पांच डिग्री पे आए तब भी आप कह सकते हो कि वो मॉइस्चर छोड़ेगा। मतलब फ्रीजिंग पॉइंट के नीचे हो गया ना ये, तो फ्रीजिंग पॉइंट तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड बर्फ बन जाती है। ओके, उसके नीचे भी कभी-कभी क्या होता है कि हवा अपना मॉइस्चर छोड़ता है। तो Condensation ऐसा नहीं है कि फ्रीजिंग पॉइंट के नीचे नहीं होता, फ्रीजिंग पॉइंट के नीचे भी होता है, फ्रीजिंग पॉइंट के ऊपर तो देखिए होता ही है। हो सकता है कि कोई हवा तीन डिग्री सेंटीग्रेड पे या पांच डिग्री सेंटीग्रेड पे अपना मॉइस्चर छोड़ दे। तो ये पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन था। आई होप आपको एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो। नेक्स्ट वीडियो में dew, clouds, fog, frost, mist, fog के बारे में बात करेंगे। Thank you for watching. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा। Have a great day friends, good bye.